कि नमस्कार दोस्तों उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे एंड लास्ट एपिसोड में हम लोग रेक्टिफायर पढ़ रहे थे ठीक है तो आज का जो एपिसोड रहेगा दोस्तों इसमें हम पढ़ेंगे वोल्टेज मल्टिप्लाय है ठीक है यह भी काफी इंपोर्डें है और इसमें काफी कंसेप्ट आपको सीखने को मिलेगा ठीक है तो आप हैण डालीए वोल्टेज मल्टिप्लाय है ठीक है ऐसे आप देखो दो मेतब हैं इसको समझने के, एक बड़ा डायर्क मेतब है, जिसके आप याद रख सकते हो, जिससे आप नंबर ले आओगे, वो बड़ा इजी मैतब है, मतलब मैं इसको दो मिनिटे में ख़तम कर सकता हूँ, ठीक है? एक मतल है कि इसको प्रोपरली समझा ज देखें, सबसे पहले कुछ basic terms सीखनी पड़ेंगे अपने को और वो basic terms क्या है ज़र देखें, माल लीजे मेरे पास कोई capacitor है, ठीक है और एक और capacitor, दो capacitor है, सोचिए और मैंने क्या किया मैंने यह पर voltage लगा दी input voltage यह है मेरा VIT यह मेरा switch था अब माल लीजे मैं input voltage को 0V से 10V पर ला रहा हूँ ठीक है और यह capacitor है C, यह भी capacitor है C तो आप मुझे दाओ, यह voltage की कितना बदले, यह voltage में कितना change आएगा, यह voltage में कितना चेंज आएगा पहले initially 0V पर थे यह अच्छा, VIT को मैं 0 से कहां पर लेके जा रहा हूँ? 10V मतब change in VIT कितना है बता मेरा 10V आप बताओ, अब switch on कर रहा है मैंने और voltage को मैं 0 से 10 change कर रहा हूँ आप मुझे दाओ, इन में कितनी voltage बदलेगी? इन में initial 0V थी? आप बताओ, इसमें कितनी voltage बदलेगी? बताओ इसमें 5, 5V VC1 बन जाएगी, यह मेरा capacitor C1 है, यह C2 है और माल लीजे C1 भी C है और C2 भी C है तो इसका उताओ, जो change in voltage आएगी, VC1, वो आएगी 5V और VC2, change in VC2, वो कितनी आएगी? वो भी आपकी 5V आएगी, सही बात है, यह भी 5V, यह भी 5V बदलेगी, को दिक्कत तो नहीं है, अगर बराबर बराबर है तो, बढगर यह बराबर ना होते तो, तो फिर अलग बनता है, जैसे माल लीजे C होता, और यह माल लीजे 2C होत तब, तब कैसे निकालते हैं, कि इसकी वोल्टेज में कितना बदलाव आएगा, और इसकी वोल्टेज में कितना बदलाव आएगा, यह कैसे देखोगे? तो देखो, आप इनको resistance में convert कर लो ना, आप इनको 1 by C की form में लिख लो, और यह 1 by 2C, अलग कि resistance नहीं है, बर behavior resistance की त तो आप बताओ, जो current बनेगा, वो क्या बनेगा? डिल्टा भी आई, current में जो change आएगा वो, 1 by C plus 1 by 2C, तो इसकी वोल्टेज में कितना बदलाव आएगा? इस current इनको क्या कर दो? 1 by 2C, यह तो इसकी वोल्टेज में बदलाव आगा, एस कांट, इस कांट, इसकी बताओ जरा, 1 by C, सही है, तो आप देखे क्या बना ये, ये कितना मैना बताओ जरा, ये बना डेल्टा वी आई, अब ये क्या बना, बताओ ना, 2 उपर जला, 2 उपर जला, 1 by 3 आएगा, और ये, डेल्टा वी आईटी, 2 by 3, सही है बही, बोले को दीख कर दो, इसका उतर C1, C2 by C1 plus C2, इसमें ये आएगा, ठीक है न, तो पहले क्या था, बराबर बरापर होते हैं, इसमें अगर डेल्टा वी आई का चेंज आता, तो इनमें डेल्टा वी आईगा है 2, डेल्टा वी आईगा हाफ आफ का चेंज आ रहा था, लेकिन मान लीजे, अगर बराबर नहीं है, जान देना, और ये जो वोल्टेज है मेरी VIT, ये मैं 0 वोल्ट टू 10 वोल्ट चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, इसको मान लीजे, ग्राउंड माल लो एक मिनट के लिए, ठीक है, इन्पुट वोल्टेज को मैं चेंज कर रहा हूँ 0 टू 10 वोल्ट, आप मुझे ये बताए ये कि यहां की जो वोल्टेज आएगी, V1 या V1 आप ये इसको V1 बोल्ट, ये कहां से कहां तक बदलेगी, with respect to ground, with respect to ground ये पहले 0 वोल्ट दी और उसके बाद मैंने 10 पे ले गाए उसको, चेंज कर रहा हूँ मैं वोल्टेज को, आप बताओ यहां की वोल्टेज में कितना बद जाएगी, current तो है ही नहीं, समझ रहा है मेरा point, कोई current नहीं है, इसका अधर capacitor के ऊपर कोई voltage आगी क्या, नहीं जी, तो आप क्या बोल सकते हो, आप बोल सकते हो कि जो मेरे output voltage होगी, that will be same, इसमें कोई drop ही नहीं आएगा, same as input voltage, इसका मतब अगर input 0 से 10 पे जा रही है, तो output भ ठीक है में, याद रहा है point, और capacitor charge नहीं होगा, clear है, चलो, यह अपने network theory में भी इसके experiment भी देखना हो, में भी, हाँ जी, मैं फिर से बोलना हूँ, अगर input voltage मेरी 0 से 10 चींज हो रही है, इसके उपर कोई charge नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा, current नहीं आएगा, current नहीं charge नहीं आएगा तो इसके उपर कोई voltage नहीं आएगी, इसके across voltage के रहेंगी, 0, तो आप बताओ, यहाँ की जो voltage होगी, वही हाँ पर voltage आएगी, इसके across तो बात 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 बताते हो, इस चीज को समझने के लिए मुझे basic, यह कुछ चाईए बे, ठीक है, वो मैं बता रहा आगला पाइंट देखिए, यह C fix है, ज्यान देना, voltage को मैं बदल रहा हूँ, voltage मेरी change हो रही है, तो जब मेरी voltage बढ़ेगी ये वाली, तो capacity की voltage भी बढ़ेगी parallel में है, जब ये voltage बढ़ेगी, तो capacity voltage भी बढ़ेगी, सही बात है, और हम जानते है, Q जो होता है, CV, C तो मेरा fix है, अगर voltage बढ़ेगी, तो charge भी क्या होगा capacity बढ़ेगा, इसका मताब ये कह सकते हो कि positive charge इधर से आएगा, और इधर आजाएगा, ये आप कह सकते है, electron यहां से निकल की क्या कहते हो, ये आप ये भी बोल सकते हो कि positive charge इधर से इधर आएगा, इस plate के उपर positive आगया और इस plate पे negative, negative electron इधर से इधर से इधर आजाएगा, ये दूसरा एक convention है, देखने का नजरिया, असल में तो electron इधर से निकल की इधर आजाएगे, as a whole ये अभी भी neutral रहेगा, but इस तरह का current flow करेगा, इसके उपर charge आएगा, कहने का मतलब ही है, और जिस time voltage decrease होगी, उस time क्या होगा, बता उजरा, यहां से यहां तक देखो voltage, यहां पर यहां से इंक्रीज होगी voltage, तो इसका उपर charge इंक्रीज होगा, इधर negative charge इंक्रीज होगा, इसका मतलब current इधर से इध करेगा, क्यों इधर से इधर, क्योंकि इधर positive charge होता है, उधरी current होता है, इलक्तर इधर से इधर से इधर जारे है, तो अगर electrone इधर जारे है, तो current की दे होगा, इसका उल्टा, current इधरी हो जगा होगा, चन्ब है, ख़र आपको, current इत ओर से उल्टेज होगा, circumstance उल्टेज current आपका उल्टा हो जाएगा ज्यान दीजेगा तो इसका वोल्टेज डाउन तब होती है जब चार्ज वापी जाए ठीक है या फिर मैं दूसरे सेंस में बोल सकता हूँ कि वोल्टेज अगर डाउन हो रही है इसका मतलब कपैस्टरगी वोल्टेज डाउन हो रही है इसका उसका चार्ज भी क्या हो रहा है कम हो रहा है इसका उसका उसका चार्ज वापी जाएगा समझने हो मैं क्या बोल रहा हूँ वोल्टेज अगर कम हो रही है इसका उन्दा चार्ज भी कम हो रहा है इसका उन्दा चार्ज क्या होगा फिर अब मैं पहले आपको ना लंबा मेथर समझा रहा हूँ ठीक है विकोज लेंदी जो मेथर होते हैं वो पड़ी इंफोमेशन देने वाले होते हैं ठीक है डिफिकल्ट पाथ जो होते हैं ओल्वेज याद रखिये अगर आप सिंपल वे ले रहे हो तो आप बहुत कुछ मिस कर देते हो ठीक है तो मुश्किल तरीका जो होता है या लंदी तरीका जो होता है वो बहुत इंफोमेटी होता है ठीक है उसमें इंफोमेशन बहुत जादा होती है shortcut जो होते हैं वो number तो दिला देंगे आपको बड़ वो information सारी गाइब कर देते हैं ठीक ना तो इसलिए मैं पहले बर लंबा method लेके चलूँँगा सोदर आपकी understanding बने और उसके बाद फिर्मा आपको उसका shortcut भी बता दूँगा कि किस तरह से आप directly देख सकते हो ठीक है तो माल लीजए मेरे पास एक circuit है दोस्तों मैंने माल लीजए कुछ इस तरह का circuit बना रखा है यह भी C है माल लीजए यह भी C है एक मिनट रुकिये मैं थोड़ सा इसको modify करूँँगा भई बना तरह नहीं लिए और अभी भी मत बनाईएगा क्योंकि मैं further modify कर सकता हूँ मैं एक बाद चेक कर रहा हूँ कि मैंने सही बनाया क्या ठीक है देखो असल में हम लोग जो circuit आगे बनाएंगे वो इस तरह का होगा यह capacity लगाया और में भी मैंने यह diode लगाया ठीक है यह capacity लगाया उसके बाद यह diode लगाया जो में ध्यान से देखो यही circuit है क्या क्या circuit safe है क्या अपज लगा दिये चलो उल्टा लगा दो ऐसे लगा दो यह इस तरह और यह इस तरह अब बताओ आप safe है बस ठीक है ठीक है यह circuit है यह होगा मेरे खाल से ठीक है चलिए तो आप बना सकते आप ठीक है कुछ इस तरह का है मैं इसको further verify कर लेता हूँ ठीक है ठीक है यह मेरा diode D1 है और यह मेरा diode D2 है यह C और यह C यह मेरा Vm sin omega t है अब मैं देखना जारा हूँ कि current कैसे flow करेगा capacitor कैसे charge होगे ठीक है यह मुझे इसका analysis कर ले और सच बता हूँ तो यह voltage doubler है अब इसको doubler क्यों बोलते हैं वो मैं आपको बता हूँगा इसको याद कैसे रखा जाएगा वो भी मैं तरीका बता हूँगा बट फिलाल आप भस ध्यान दीजे कि एक कैसा circuit है और उसको मुझे solve कर ले ठीक है न आप खुद कीजेगा वो आपका homework रहेगा ठीक है न मैं negative voltage से start कर रहा हूँ ठीक है न देखिए input voltage मेरी कुछ इस तरह की है मैं input के negative cycle से start कर रहा हूँ इस ओमेगा टी 0 pi 2 pi 3 pi 4 pi 5 pi this is vm this is minus vm ये है मेरा omega ये VC1 ये capacitor मेरा VC1 voltage में लिख रहा हूँ भई VC1 t और ये जो है polarity जान देना भी ये जो voltage है इसको मैं VC2 बोल रहा हूँ VC2 t तो दोनों को मैं बनाऊँगा ये मेरा VC1 t है और नीचे वाली जो voltage है वो है मेरी VC2 t ये दूस्री voltage है ठीक है दोस्तों तो चलिए जड़ा देखते हैं मैं जा रहा हूँ पहले आप समझ येगा because ये बहुत लंदी है process ठीक है तो इसलिए board पे रहिएगा because आपको ये अगर आपको notes बनाने तो आप मेरे खाल से video से भी बना पाओगे ठीक है तो समझने पर ध्यान देना ठीक है ना या साथ-साथ अगर आप link पाओ तो आप साथ-साथ लिए ठीक है मैं चाहरा हूँ कि आप समझ ये पहले जो लोग देख रहे हैं वो लोग भी पहले इसको समझ ये फिर video को रोक के और फिर खुद आप बनाईए अपने अलग तरह कैसे ठीक है बार-बार उसको repeat मत किजे समझने के बाद खुद आप बनाईगा ठीक है ना आप लोग class में जो बैठें है वो शिर्फ देखेंगे और अगर साथ-साथ लिख सकते तो आप link पी सकते ठीक है एक चीज मैं बता दूँ आपको जब भी आप capacitor के अंदर AC का analysis कर रहे होते हो तो quarter cycle पर देखा जाता है जैसे अभी अभी आपने quarter cycle पर देखा था कि एक quarter cycle तक voltage rise हो रही थी तो current positive था फिर voltage down होने लगी तो current आपका negative होने लग जया था quarter cycle पर ही चलेंगे हम लोग ठीक है ना चलीगे देखिए सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ जोरा देखते हैं कि कौन सा diet conduct करेगा कोई charge नहीं इनके ओपर zero voltage फिलाल दोनो diet को पहले क्या मनलो आप एक बर off मनलो डोनो diet को उफ मनलो ठीक है ज्कै ज्यान से समझे गशाल girगा तो अगर मैं दोनो diet को off मनलूँ अगर और इसको अगर मैं ground मनलू यह मेरा VIT यह मेरा VIT है तो तो यहां पे VIT आएगा, कोई current आएगा, पहले यह बताओ, कोई current नहीं आएगा, यहां पे अगर VIT है तो यहां पे क्या आएगा, यहां पे VIT आएगा, तो आप बताओ, जो D1 है वो कब connect करेगा, D1 कैसा लगा हुआ था बताओ, उपर था कि नीचे कितर था, ऐसे था क्या, इबर चेक कर लो भई, यही था, ठीक, तो इसका मतबब VIT should be, D1 on कब होगा, D1 on होगा, if VIT is less than 0, ठीक है, अच्छा, D2 कब on होगा, बताओ जरा, D2 on कब होगा, बताओ, if VIT is greater than 0, अगर input voltage मेरी greater than 0 आई, तो यह on होगा, और negative आए तो यह यह on होगा, तो पहले हम कौन सी cycle से सुरू कर रहे हैं, बताओ, negative cycle से, तो इसका पहले कौन on होगा, D1 on होगा, समझाया, याद रहेगा point मेरा, बोले ना, पहले D1 on होगा, ठीक है, तो चलिए, अगर positive से सुरू करते हैं, तो क्या होता फिर पहले, D2 on होगा, तो D1 on होगा, अगर आपका, आपने D1 को sort कर दिया, तो अब बताओ, voltage मेरी negative है, तो जो input voltage होगे भई तो इसके अग्रुशाएगी, बताओ, अगर मैं KVL लगाओ इस लूप में, बताओ, KVL लगाओ में क्या बनेगा, VIT, यहाँ सेलो, VIT-VCT, VC1T equal to 0, तो VC1T क्या बनेगे बताओ रहा, VIT ही हो जाएगे, सही बात है, KVL लगा दिया यार इस लूप में, ए, उल्टे लगाओ, कैसे में चलनो, VC1 जो बनेगा, VIT के बनाबर आएगा, इसका जो input voltage होगी, वही मेरी, VIT, capacitor के across voltage होगी, अब input voltage तो negative है, capacitor के voltage भी क्या होगी बताओ, लेकिन मैंने आपको बताओ कि, quarter cycle में देखेंगे, तो एक quarter cycle में, हमने देखा, pi by 2, तक, pi by 2, radian तक हमने देखा, तो बताओ, ये pi by 2 तक क्या होगा, बताओ फिर, VC1T क्या बनेगा, minus VM, यहाँ तक, और VC2 क्या रहेगा, बताओ, 0, यह 0 नहींगा, because, current नहीं आ रहा, इसमें कोई charge ही नहीं आ रहा, ठीक है, यहाँ तक, उसके बाद देखे, अब यह VM पे charge हो च यह डाइट ऐसे है, यह डाइट ऐसे है, बोले न, तो इसमें उपर की तरफ current हो सकता है, अगर charge उपर की तरफ जाएगा, positive charge, तो plus इदर आएगा, और minus इदर आएगा, और इस politica कितरे पर आ चुका है, बताओ रहेगा, यह VM पर आ चुका है, यह VM पर आ चुका है, ठीक है, अब सुनो, इस point के बाद क्या होगा, क्या इस point के बाद यह diet कर पाएगा कभी भी, नहीं, क्यों, क्यों कि अब ज़र देखें, अब यहाँ पर अगर मैं zero मालनू, और एक बाइट को open मालनू, नहीं सिच्छन देखें अब, एक quarter cycle के बाद, मैंने आप बताया, quarter cycle के बाद, ह प्लस वीम हो जाएगा भी हाँ, तो अब बताओ, इस diet को open होने के लिए, अब क्या ज़रूरी है, बताओ जरा, vit plus vm should be, इसका उतर vit should be क्या होना जी, बताओ जरा, क्या minus vm से कभी less होगा, vit होगा, नहीं, इसका उतर क्या यह diet होगा, नहीं, और यह diet का उन होगा, बताओ ज इसका मतलब vit अगर vm से बढ़ा हो गया, तो क्या होगा, बताओ, तो आपका क्या होगा, vit अगर minus vm से बढ़ा होगा, तो d2 मेरा own होगा, समझाया, बोल यह को दिकर दे तो, चलिए, तो इस point के बाद देखो, vit क्या है मेरा बताओ, minus vm से बढ़ा है, बढ़ा है, तो क्या ह होगा बताओ जड़र, D2 मीरा ओन होगा, तो इसका होगा तब, यहां पे क्या ओन था बताओ जड़र, D1 ओन था, और D2 क्या था मेरा बताओ, D2 ओन था, तो, यहां पर लिखतु नहीं चे, D1 ओन, D2 ओन, D2 ओन अब आधे, अगले क्वार्टर साइकल उसे एंचे, अगले quarter cycle में देखते हैं अब यहाँ पे मैंने क्या बताए आपको यहाँ पे क्या होगा बताओ जरा D2 क्या हो जाएगा बताओ जरा ON और D1 मेरा OFF रहेगा D1 मेरा OFF रहेगा अब मुझे दाओ इसका मतब यह ON हो जाएगा यह SORT हो जाए ठीक है? समय रहे हो आप मेरा point चलते जा रहे हो न? तो मैं पहले वाला रब कर देता हूँ यह वाली condition अब कायब हो जिते हैं पहले वाली ठीक है? अब यह ON हो जोगा है SORT हो जोगा अब मुझे एक बात आओ जरा input voltage अब यहां से यहां तक देख रहा हूँ न? मैं पहले input में कितना बद्राव आ रहे है? बताओ जरा VM का बद्राव आ रहे है input voltage मेरी VM rise हो रही है minus VM से 0 प्या रही है और 2 capacitor लगे हुए है तो आप बताओ क्या होगा दोनों में half half मैंने आप बताओ था input में जो change होता है अगर equal capacitor है यह नहीं वही पिछले वाला case नहीं बन गया CC वाला input में अगर delta VI का change आता है तो इन में दोनों में कितना change आएगा बताओ जरा delta VI by 2 तो इसका मतब यह जो voltage है यह और यह माइनस VM पे आ रही है कितनी change होगी बताओ जरा यह input में बदलाव VM का रहा है तो VM by 2 और VM by 2 कितना बदलाव इन में आ जाएगा लेकिन current इधर से इधर आएगा ध्यान दीजेगा तो polarity, ulti polarity पैदा करेगा इसका मतब इस voltage को क्या करेगा यह oppose करेगा माइनस VM by 2 और यह क्या होगा बताओ जरा यह तो positive आएगा भई क्योंकि इसमें तो देखो ला current इधर आ रहा रहा ना और इसी polarity का है जिस polarity का हमने माने तो इसका यह कहां तक आएगा VM by 2 समझ है भई? बोलिए यह minus VM by 2 हो चुका है यह वाला पहले वाला कपास्टर ठीक है मतलब स्टेल इसी polarity का है यह है minus VM by 2 और यह कितना है? VM by 2 हाँ जी कौन सी voltage? यह negative voltage है input voltage मेरी minus VM से 0 पे आ रही है इसका इन्पट voltage में तो change आओ positive है समझ रहे हो? VM का change है तो इन में change कितना आएगा? VM by 2, VM by 2 का change आएगा लेकिन यह opposite polarity का आएगा इसका ओंदे यह बढ़े की voltage यह minus में है ना? यह बढ़ेगा क्योंकि इस polarity का आएगा current इदर से इदर आ रहे है ठीक है? और यह भी current इदर से इदर आ तो यह तो positive रहेगा है ठीक है? समझ आया मेरा point? चलिए अब जड़र देखे अब यहाँ पे हो चुका है यह VM by 2 लेकिन अभी भी इस opposite polarity का बचा हुआ है आदी polarity खतम हो चुक है इसकी आदी voltage खतम हो चुक है यह minus व्म by 2 पे है देखो बता ना? हाँ बोले बई अब यहाँ पे है VIT plus Vm by 2 तो आप बताओ less than 0 होगी तो यह died on होगा इसका दब VIT should be less than minus Vm by 2 जो की नहीं है अगले quarter cycle में VIT क्या है बताओ ज़रा? बढ़ी है minus Vm by 2 इसका अदब D1 क्या रहेगा मेरा? off रहेगा दूसरा बताओ ज़रा VIT plus Vm by 2 should be greater than क्या होना चाहिए? Vm by 2 इसमार इदर Vm by 2 है ना यार? और इदर क्या है बताओ ज़रा? VIT plus Vm by 2 तो क्या होगा बताओ ज़रा? VIT should be greater than 0 तब मेरा D2 on होगा तो VIT 0 से तब बढ़ा ही आगले quarter cycle में इस काहूं तब क्या रहेगा? बताओ ज़रा D2 मेरा on होगा तो यहां से यहां तक तो यहां से यहां तक मेरा क्या रहेगा? D1 मेरा off और D2 मेरा क्या होगा? on तब बोलो input कहां से काहा तक जा रहेए? 0 से लेके Vm तक तो आउटबड में कितना वाएगा इन्पूर्ट बढ़ रही है मेरी तो ये कितना बढ़ेगा पता हुजरा वीजेंगी बढ़ेगा और वीजेंगी नीकिटिव गटिव अब बढ़ेगा है बढ़ देखना तो यह तो कितने पर आगया जीरो पर तो यहां से आया है और यह 0 पे आगा कुछ यह 0 पे आगा है ठीक है और यह बताओ क्या होगा यह वीम पे चला जाएगा यह मेरा वीम पे आजाएगा क्या कहते है यह मेरा वीम पे आगा बोले भी क्या कहते है यह मेरा वीम पे आगा ठीक है? तो यह हो चुका है VM यह हो चुका है VM और यह हो चुका है 0 सही है भी? सब कुछ रब कर दो? चली सब कुछ रब कर दें अब फिर से नई शुरवात फिर से नई शुरॵात बोले अगले quarter cycle में अब बताओ इसको और इसको दोनो को open कर दो अब फिर से नहीं शुरुआत देखते है हाँ जी बोलिए यहां की वोल्टेज इधर भी VIT रहेगा ठीक है तो यहां पर भी क्या आएगा दोनों पर मान रहे हो VIT यहां पर VIT आएगा अब बताओ यह डाइड ओन होने के लिए क्या जुरूरी है बताओ जरा D1 के लिए D1 मेरा ओन हो जाएगा और D2 ओन होने के लिए क्या जुरूरी है बताओ जरा greater than VM यह इधर VIT यह इधर VM है तो VM से तो बड़ा है नहीं VIT तो इसका रहेगा D2 off रहेगा लेकिन अब क्या होगा D1 candidate करेगा इसका अब यह short होगा क्योंकि VIT मेरा less than G no इस point ना ना VIT मेरा positive अभी दोनों क्या रहेंगे दोनों off रहेंगे वई ठीक है दोनों off रहेंगे इसका अब यहां से यहां तक दोनों off रहेंगे both off D1 off and D2 off दोनों तो यह constant रहेगा ना चार जा रहा है ना जा रहा है ठीक है और यह भी constant रहेगा सही है भई अब उसके बाद बोलिए यहां से यहां तक बोलिए अगले quarter sign अब यह condition लगीगे अब लगीगे तो बोलिए अब क्या होगा अब D1 on हो जाएगा D2 क्या रहेगा बता हो जाएगा off ठीक है अब D1 अगर on होगा तो आप बता हो इसकी voltage क्या होगीगा gain minus Vm यह gain minus Vm प्या जाएगा ध्यान दीजे कभी यह बड़ीया case है ठीक है अच्छा यह voltage क्या रहेगी बताद ना यह constant अब आए इस point तो यह ulti politica हो चुका है Vm के यह ulti politica हो चुका है Vm पे इस point के बाद और यह उसके बाद क्या हो जाएगा उसके बाद अपने अपो हो जाएगा D1 अपने अपो हो जाएगा क्यो क्यो D1 हो हो जाएगा अब बताओ अब बताओ यह हो गया VIT प्लस अब बताओ फिरसे नहीं कंडिशन बताओ आब क्या बनेगी VIT प्लस VM भी लेस दन 0 इसका अब VIT भी लेस दन क्या हो नजी है minus VM यह D1 के लिए लिख रहा हूँ भी मैं परे तो क्या D1 हो पाएगा VIT less than minus Vm तो नहीं है इसका उतर D1 क्या हो जाएगा आप बताओ इस point पे D1 off हो जाएगा ठीक है अच्छा D2 का बताओ न VIT plus Vm greater than Vm इसका उतर VIT क्या होना चाहिए बताओ जरा क्या 0 से बड़ा है VIT 0 से बड़ा नहीं है फिर विलाल VIT तो negative है इसका मतर्द क्या रहेगा बताओ जरा दोनो ओफ रहेंगे यहां से यहां तक दोनो ओफ रहेंगे ठीक है बोले ना इसका मतर्द क्या हो बताओ जरा D1 off and D2 off ठीक है यह भी constant यह भी constant बोले अब आईए इस point की बाद बता कौन और होगा फिर से यही condition रहेगा बीबी इसमें कोई बज़रा भी नहीं आए इस सिचुएशन में तो इसका मतर इसमें कौन ओन होगा VIT greater than 0 हो गया D21 हो गया और D21 होते हैं फिर से मैंने क्या बूला हो इसमें change कितना हो रहा है बताओ यहां से यहां तक बताओ VM का change हो रहा है तो इसका मतर इसमें VM बै और इसमें VM बै टू तो इसका मतर इसमें क्या होगा बताओ तर और कोंचा हो गया D21 of D21 on D2 सही है भी तो यह हो चुका है Vm by 2 समझ आ रहा है भई Vm by 2 ठीक है अब नई सिच में से फिर से अब फिर से सोचिए इधर 3 Vm by 2 आ चुका है ठीक है अब फिर से सोचते है मैं रब कर रहा हूँ इस point के बाद इस point के बाद बोलिए हाँ अब यहां की voltage क्या है बता हुजरा VIT plus Vm by 2 ठीक है दो बोलिए D1 का बोल होगा VIT plus Vm by 2 should be less than 0 VIT should be less than minus Vm by 2 which is not फिलाल यहां इस point के बाद नहीं है दूसरा बता हो यह का बोल होगा when VIT plus Vm by 2 should be greater than 3 Vm by 2 VIT should be greater than क्या हो नजिये Vm which is not possible तो दोनों क्या रहेंगे बता हो ओफ कहां तक जब तक VIT कितना नहीं हो जाए minus Vm by 2 इस बार 0 नहीं minus Vm by 2 इसका होगा इस point समझा है मेरा point ठीक है जैसे यह point आएगा ध्यान दी जगा इस बार यह 0 वाला point नहीं ले रहा हूँ मैं इस point दोनों off है D1 off D2 off सही है यह constant रहेगा और यह भी constant रहेगा correct है बोले VIT अब less than minus Vm by 2 होगा इस point के बार तो इस point से अब इस point तक देख रहे है यह बड़ा interesting case है ठीक है अब देखते है अगले में क्या होगा तो बोले कौन सा on होगा अब D1 on होगा क्योंकि VIT less than क्या होगा minus Vm by 2 तो D1 on होगा अब बोले D1 on होगा input में कितना बगाब आ रहे है बता जाना input decrease होगा है कितना Vm by 2 input में Vm by 2 minus का पर दिलाव आ रहे है उल्टी polarity है तो इसका अब यह polarity बढ़ेगी कि घटे की बताओ यह बढ़ेगी ऐसे charge होगा ना तो इसका अब यह बढ़ेगी कितना बढ़ेगी लेकिन उत्रा ही बढ़ेगी क्योंकि यह तो off है जितना यह हो गया उत्रा ही जितना इन पुट है बूलेना यारे उत्रा ही तो होगा इसका मतब क्या हो जाएगा अब आपी से minus Vm यह तो इसके साथ मजाग चल रहे है ठीक है यह तो बचारा oscillate कर रहे है ठीक है अब फिर से नहीं शुरुआत मैं रब करते इसको देखिएगा अब ओले कौन सा यहां की voltage क्या है की बताजरा plus Vm तो D1 कब ओन होगा बताओ VIT plus Vm should be less than इसका तर VIT should be less than minus Vm VIT less than minus Vm पर आपका D1 ओन होगा सही है अच्छा यह बताओ यह कब ओन होगा यह बताओ यह कब ओन होगा बताओ न VIT plus Vm greater than 3 Vm by 2 इसका अधर VIT should be greater than Vm by 2 Vm by 2 पर greater बत फिलाल क्या own होगा पाएगा कहां पे own होगा बताओ D2 own होगा पहले यह तक own होगा ही नहीं क्योंकि less than minus Vm पर ही नहीं यह जो point आएगा इस point पे इसका अधर यहां तक क्या रहेगा बताओ दोनों क्या रहेंगे D1 of D2 of दोनों of रहेंगे यह constant और यह भी constant बहुत अच्छा अब आईए इस point के बाद इस point के बाद बोईए इस point के बाद यहां तक देखते हैं अब D2 on हो चुका है भाई ध्यान देना D1 of है मेरा और D2 मेरा क्या हो चुका है बताओ अब यहां पर D2 on हो चुका है ठीक है नश्ट तो अब बोलिए क्या होगा यह circuit काम करेगा अब input में कितना बदलाव आ रहे है बताओ जरा VIT by 2 से Vm पे आ रहे हो बोलिए Vm by 2 का बदलाव आ रहे है तो इसमें कितना बदलाव आएगा Vm by 4 और इसमें भी Vm by 4 इसमें यह rise कर जाएगा कितना rise करेगा Vm by 4 rise करेगा तो 3 Vm by 2 तो पहले हो चुका था 3 Vm by 2 तो पहले था Vm by 4 और आ गया कितना हो गया बताओ जरा 2 Vm कहां से हो गया 5 Vm by 4 7 Vm by 4 7 Vm by 4 यह हो चुका है और यह क्या होगा पता हुजरा यह minus Vm पे था इसमें Vm by 4 एंट कर दो तो कितने पे रहेगा पता हुजरा यह minus Vm पे था अब यह कितना रहेगा पता हो न यह value क्या है बोलो यहारे minus Vm पे था उसमें Vm by 4 change हो गया न यह add हो गया minus 3 Vm by 4 यह हो चुका है minus 3 Vm by 4 बहुत अच्छा यहां तक अब फिर से नई शुरुआत है ठीक है रब कर दूँ इसको रब कर रहा हूँ फिर से नई शुरुआत देखिए यहां की voltage अब बदल चुके है पहले तो 7 Vm by 4 बस अब ज़्यादा नहीं करेंगे थोड़ा सा और बचा हुए और यह कितना हो चुका है बताद रहा तो minus है तो इसका अदर polarity कर दो अब यहां की voltage बताओ क्या आएगी यहां की voltage आएगी VIT plus 3 Vm by 4 क्या करते हो यहां की voltage आएगी अब बताओ यह diet ओन होने के लिए क्या जुरूरी है बताओ जरा VIT should be less than minus 3 Vm by 4 जो की फिलाल तो नहीं है अच्छा दूसरा बताओ जरा यह कब ओन होगा plus 3 Vm by 4 should be greater than क्या होना जिये 7 Vm by 4 तो इसका मतलब दोनों ओफ रहेंगे लेकिन कहां तक ओफ रहेंगे जब तक VIT minus 3 Vm by 4 ना आजए अब minus 3 Vm by 4 यहां पे है यह minus Vm by 2 था तो minus 3 Vm by 4 इनके middle में आएगा इसका मतलब जो wave है यह पूरी नहीं है अभी पूरा करना पनेगा अब बस एक दो साइकील हो रहें बस उसके बाद आपको समझा जाएगा concept क्या है ठीक है तो यहां पे यहां पे जाके फिर से क्या होगा फिर से आपका process स्टार्ट होगा लेकिन ज़रा देखते क्या है दोनों क्या रहेंगे यहां तक बताओ डी वन ओफ डी टू भी यह constant इस पे यह constant इस पे अब बताओ उसके बाद क्या होगा इसके बाद क्या होगा बताओ जाएगा डी वन ओन हो जाएगा डी वन मेरा ओन हो जाएगा ठीक है डी वन ओन होते फिर से क्या होगा यहां तक D1 on होते क्या होगा बता हुजरा यह again minus Vm पर आ जाएगा ठीक है और यह constant रहेगा ठीक है नई शुरुवाद फिर से ठीक है अब ज़रा देखें मैं रब करतू फिर से बोले रब कर रहा हूँ यह वापिस Vm पर आ चुक है अब बोले बही क्या होगा यहां की voltage बोले क्या आएगी VIT plus Vm तो बोले D1 कप और होगा D1 on कप होगा when VIT is less than minus Vm क्या कहते हो VIT plus Vm should be less than 0 अच्छा D2 कप और होगा बता हुजरा D2 VIT plus Vm should be greater than क्या होना जी बता हुजरा इसका उन्तर VIT should be greater than क्या होना जी बता हुजरा 3 Vm by 4 और 3 Vm by 4 somewhere यहां पे है यह Vm by 2 था पीच में और इसके बीच में फर्दर क्या हैगा 3 Vm by 2 यहां पे जाके आपका क्या होगा बता हुजरा D2 one होगा इसका मतलब यहां से लेके और यहां तक क्या होगा बता हुजरा दोनों क्या रहेंगे off रहेंगे यह V off D2 V off सही है यह constant इस पे और यह constant इस पे अब आईए आगे बढ़ते हैं यहां से यहां तक बता हो क्या होगा कौन सा ओन होगा बोले भई अब होगा D2 D2 on होते बताओ क्या होगा फिर से इन्पुट में कितना बदला पा रहे है 3 Vm by 4 से Vm पे जा रहे हो Vm by 4 तो इसका उतर Vm by 8 इसमें बदलेगा और Vm by 8 इसमें बदलेगा तो आब बताओ यह Vm by 8 कहां पे था बताओ minus 7 Vm by 8 यह यह हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 7 Vm by 4 पे पहले ज़दा यह rise कर जाएगा कितना बताओ ज़दा 7 Vm by 4 पे पहले ज़दा अब कितना और हो गया Vm by 8 और जुड़गा क्या हो गया बताओ ज़दा 15 Vm by 8 सही है उसके बाद फिर सहे चलेगा ठीक ना समझ गयोंगा आप मेरा point अब ज़दा देखिए हो क्या रहा है अगर आप इसको पकड़े तो यहाँ पे था Vm by 2 फिर यहाँ पे Vm फिर 3 Vm by 2 फिर 7 Vm by 4 तो अगर मैं इसको पकड़ूँ इसको अगर मैं लेकर चलो तो देखिए शुरुआत यहाँ से करता हो चलो Vm या Vm by 2 से कर लो Vm by 2 plus पहले Vm by 2 था कितना add हो चुका इसमें जितना जिना extra add होता जा रहा हो चोड़ते जाए बस प्लस Vm by 2 तो यह बन चुका है यह extra add हुआ है कितना add हुआ है बता हूँ Vm by 4 प्लस Vm by 8 प्लस बोलिये Vm by 8 तो क्या देख पारेगा पहले दो cycle को छोड़ दो यहाँ पर इसको तो Vm ही लिख लो इसको तो आप Vm ही लिख लो Vm plus Vm by 2 plus Vm by 4 plus Vm by 8 ऐसे क्या होता जारा है बता जारा है बढ़ता है तो इसको अधार कर मैं Vm कॉमन ले लूँ 1 plus 1 by 2 plus 1 by 2 का whole square plus 1 by 2 का cube और infinite तक तो आप बताओ क्या बनेगा यह साम Vm into 1 upon 1 minus half कितना बन गया इसको अधार study state में यह 2 Vm पे जाएगा study state में 2 Vm पे जाएगा अच्छा आप इस पा देखें दूसरे पा आते हैं इस पे घगें के हाँ यह तो minus Vm आया पिर फोड़ा सा बढ़ गया फिर minus Vm आया फिर लीकिन कम बढ़ा ठीक है और फिर से minus Vm आया फिर और कम बढ़ा तो ultimately क्या होगा बता हो रही है यह minus VMP आजाएगा इसका उल्टी पोलेटिक आज़ेगा और minus VMP आज़ेगा समझाया इसको बोलते है voltage डबला तो study state में यह 2 VMP है और यह VMP है बतो उल्टी पोलेटिका VMP है समझे रहाँ मेरा point ठीक है इसको बोलते है voltage doubler क्योंकि डबल वोल्टेज आगे नहीं इदर output voltage अब डबल हो जाएगी study state में study state को छोड़िये study state तो infinite time के cycle के बाद आएगा कुछ cycle को सोचे इसकी frequency very large है तो यह कितनी cycle थी बता हो यहां तक यहां तक हमने कितनी cycle पढ़ी है ठीक है और चार cycle सोचे किलो हट्स की frequency का है ठीक है अगर मालीजे यह मैं बोलू 10 किलो हट्स की frequency है supply दी ठीक है तो अब बताओ एक cycle पूरा आपने में कितना time लगेगा 10 इस तो बार 4 इसका उतर 10 इस और minus 4 second 0.1 millisecond 0.1 millisecond यहां से यहां तक है तो चार में कितना time लगेगा बता हुजरा 0.4 millisecond में आपका यह 2 वोल्ट पे आजएगा समझा है यह इतना सा time लगेगा approximately 0.4 millisecond में 0.4 millisecond बहुत काम होता है ठीक है इसका उतर बहुत फड़ा फड़ चार जए गई कहीं आपको लगेगी इसर काफी time लगे infinite time लगे infinite तो ideally लगेगा otherwise देखा जए तो 0.4 millisecond में आजएगा अगर 10 kHz की आप ले रहे हो तो अब आप हो लोगे सर यूज कहा करते है ठीक है double voltage कहां यूज करते है कई जगे पर यूज करते है और एक famous application बता रहा हूँ आपको आपका जब passport होता है उसमें हम इसका use करते है ठीक है basically क्या होता है सुनिए उसके उपर जब light डाली जाती है उसमें अंदर एक chip होती है उसमें सारी information होती है ठीक है उसका पता है क्या बोलते है मैं नाम भूल गया हूँ है जी RFID RFID हाँ RFID बिल्कु सही तुसमें क्या होता है सुनिए हम एक signal डालते है उसके उपर ठीक है एक light डालते है basically वो उसका जो antenna होता है वो catch करता है उसको और वो high frequency signal बनाता है basically यह चीज क्या है बता हो यह जो source हमने लगा रखा है यह उसका kind of जो हम wave डालते हैं उसके उपर light डालते हैं तो उसकी वैसे यह source है high frequency source बन जाते है ठीक है antenna है यह kind of उस wave को catch करता है ठीक है ना अब उससे क्या होगा उसके अंदर यह capacity लगे है ठीक है उनसे यह charge जाएंगे ठीक है ठीक है ठीक है मेरा point और जो chip के अंदर जो information होगी वो फिर क्या होगी इनकी जो energy है उनका हम use करके उसको वापिस जो chip के अंदर जो information होगी उनको वापिस बेजेगी तो एक kind of दो काम चलते हैं एक तो उसने जो projector जो था उसने light डाली जैसे light डाली ये capacitor चार्ज होए चार्ज होगे जो chip को चाहिए थी energy वो प्रवाइड होगी और उनसे क्या होगी वो उन्होंने information वापिस send की ठीक है और वापिस जो जो transmitter होता उसी के अंदर एक हम receiver भी लगाते है वो receive कर लेता है वो इससे हम information देखते हैं समझाया तो RFID ठीक है ना समझाया मेला point इस तरह से हम इसका use करते हैं ठीक है बहुत जल्दी बहुत fast charge जाता है 2VM पे इवन 2VM का छोड़ना अगर ऐसे मैं बढ़ाते चले जाऊं तो तो जड़ा देखते क्या होगा एक बार वो आगे बढ़ते हैं बट एक बार रुग ये और कहां पर use करते हैं और बता तो कहां use करते हैं आपका जो flashlight होती है mobile की ठीक है उसमें हम use करेंगे सोचे कैसे यहां पर 2 भी हम चार से चुकाई है ठीक है अब यहां पर एक switch लगा रखा मैंने और यहां पर मेरी LED है रजिस्टिव लोड है LED बल आर माल लो इसको ठीक है तो जैसे आप इसको on करोगे क्या होगा एकदम से discharge होगा इसके तो ठीक है बहुत कम टाइम लगेगा फिर से flash मार सकते हो ठीक है तो इसका अब फटा फटा आप flash ले सकते हो clear है तो यह concept आपका हम flash light में होगा पहले पुरानी camera नहीं होते थे लाट थे एक light का वो एकदम से वा आता था ठीक है तो basically वो इसी चीज़ का कमाल है ठीक है clear हुआ और जरूरी नहीं है 2VM इससे multiple voltage ले सकते है बहुत ज़्यादा high voltage भी बना सकते है कैसे ज़रा देखिए मैं आप कर दूँ इसको समझा है पुरा concept ठीक है भई clear हुआ आप लोगो तो यह आप घर पे करेंगे अप सारा काम अगर आपकी understanding बन गई है तो आप यह वह हो लेकिन मैंने negative से शुरुआत किये कोशिश कीजिए positive से शुरुआत करने की positive से शुरुआत करोगे तो पहले ही दोनों काम करें शुरू कर देगे इसको तो हटा दो यह तची से काम करने है पहले क्या होंगे दोनों डायड यह पहले दोनों कापैस्टर काम करेंगे शुरू में ठीक है शुरुआत ऊपर से होगी ठीक है ना यहाद दीजिएगा तो अगर positive से आप शुरुआत करते हो इसको चार्ज होने में ठीक है ना चले मैं रब करना हूँ इसको ठीक है अब जरह देखिए तो original circuit क्या था अब मैं आपको shortcut भी बता दूँना कैसे हम ध्यान रखते है ठीक है यह था voltage doubler ठीक है क्योंकि voltage double हो रही है मेरी देखेगा तो जो circuit था मेरे पास वो कुछ इस तरह था यह कुछ circuit था ठीक है में Vm sin omega t तो हमने बोला कि यह चार्ज होगा अगर यह cc है दोनो अच्छा सोचिए अगर capacitor cc ना होते यह c होता यह 2c होता तो फिर अलग अलग voltage आते है यह 2vm पे आता है यह 2vm पे आता अब बीबी 2vm आता ही है study side में क्यो बस तो चेंज हो थोड़ा कम-कम आजाएगा cycle जाता लगेंगे अब चार तोने में नहीं समझे ठीक है बट उससे क्या फरक पड़ेगा सीवन सीट ले लोगे तब भी को फरक नहीं पड़ेगा अलग-अलग ले लो भाई उससे जो cycle में जो बदलाव आएगा number of cycle जाता लग जाएगी और डेल्टा में जो चेंज आएगा तोने कम-कम हो जाएगा नहीं समझे बट स्टिल लगेगा तो तरही ना जरा सोच के देखिएगा ठीक है आप चेक करें ना वैसे ठीक है आप खुद चेक कीजिगा देखेगा तो ये वीम पे चार्ज होगा और ये आपका टू वीम पे चार्ज होगा इसको बोलते है वोल्टेज डबलर ठीक है अच्छा पॉलरिटी बड़ी इंपोर्टेंट है देखना ये डायोड इसको चार्ज करेगा और ये डायोड इसको चार्ज करेगा तो अगर मैं एरो की तरफ चलू हूँ तो पोजिटिव प्लस इधर माइनिस इधर करेंट की डि लाओ ठीक है अब सुनू अब जब देखें आगे बढ़ते हैं फ्रसा नेक्स्ट अगर मैं ये बोनू कि मैंने एक और कपैस्ट लगा दिया और यहां पर डायोड लगा दिया सी अब आप मज़े ले रहे हो अब बताईए ये और कर दिया अब क्या होगा बताई ना है जी मेरे ख्याल से मैंने कुछ गलत कर दिया है को रुखो भई ऐसे नहीं लगाएंगे क्योंकि ऐसे तो फिर चार दो नहीं पाएगा ये ठीक है एक बार रुगेगा मैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से लगा रहा हूँ इसे गड़ पड़ जाएगे यहां तक समद आयकर में लगा हूँ यह मेरा बोल्टेज डबलर अब जर देखे मैं इसको कैसे करने कर रहा हूँ मैं तरह सब इसको फड़ा फैंसी सा बना रहा हूँ जर देखे कि वह मेरे लिए आसान रहेगा याद रखना भी ठीक है मैं इसमें भी बना सकता हूँ ठीक है बट देखे मैं क्या कर रहा हूँ मैं ऐसे डायोड लगा रहा हूँ अब यह मुझे थोड़ा सा याद रखना मेरे लिए आसान रहता है कि डायोड ऐसे लग गए तो अगर उसी हमें आप बना और कलता स्धामने यह best therapy घंवा इससे बसे बनाते है में इसको ब्लेख और देखते हैं और दिखते है क्या क्या वोटे जाएगी और और बीड़ से थे सट्ट जाए अधिक यह एसे डाइट लगा दो बस याद रखना असान है और बीज में कपास्टर सी सी सारे सी या कुछ भी अलग अलग लगा दो हो गोई दिक्कत नहीं हो से उससे कोई फ़रे नंबर उसाइकल बढ़ जाएंगे बस और क्या है नंबर उसाइकल बढ़ जाएंगे औ तो कुल मिलागे concept अगर आपको पता तो सायद आप कर लोगे लेकिन अगर आपने रटा मार हुआ है तो सिर्फ आपको एक बस वह रिजल्ट याद है उसका कि फाइनल कहां पे जाओगे आप ठीक है बट मैं फाइनल ना पूछू सो ची मैं एक साइकल के बाद पूछ लो कि आपको बताओ इसकी वोल्टेज और इसकी वोल्टेज क्या होगी तो बोल्ट हो सकते हो ठीक है ना ध्यान दीजेगा दोस्ते ठीक है तो important यह है कि आप इसका concept समझे बड़ जरह देखे मैं कैसे याद रखता हूँ इसको कि कौन सा कितने बोल्ट पर चाल जाएगा capacity value matter नही कितनी वोल्टेज पर चाल जोगा कौन कितनी वोल्टेज पर चाल जोगा उसका क्या आसान तरीका है उसके देखे दोस्तों अगर मैं negative cycle से start करो तो एक cycle में एक डायोड लोबस पहली cycle में पहला डायोड उल्टी ठीक है तो यह वीमपे है तो maximum यह वीमपे चार्ज करेगा इ यह चार जोगा वीमपे पहली negative cycle में पहला डायोड लो अब जब दूसरी cycle आएगी तो उसमें दूसरा डायोड लो अब यह रस्ता लो तो इसका वीम और इसका वीम कितना हो चुगा है बताओ तू वीम इसका वंदर यह पॉलेटी इस तरह आएगी और तू वीम सही है अब वीम चुक्ची cycle उल्टी है न यार है तो वीम प्लस टु वीम कितना हो गया ने थ्तु वीम और इसका मुझे बताना है बई वीसी लीग लो इसको माइनस वीसी माइनस वीक्ची और माइनस वीम एक्वल टू जीरो तो बताओ वीसी की वह लेक्छा ही 2 Vm सही है? इसका होते कितने पे 4 जोगा है? 2 Vm पे सही है? अब अगली cycle में बताओ अब अगली cycle में ये diet लेना है तो बताओ, Vm प्लस Vm कितना हो चुका है? 2 Vm प्लस 2 Vm, 4 Vm 4 Vm, माइनस 2 Vm ये, तो कितना हो गया? 2 Vm, तो इसका होते कितने पे 4 जोगा है? 2 Vm ठीक है? फिर अगले पे अगली cycle तो इसका होते ये 2 Vm आएगा देखना फिर ये, सारे अब 2 Vm आएगे सारे 2 Vm, लेकिन पॉलेटिक जान देना भी, कौन सा किस पॉलेटिक आएगा? ठीक है? समझा है क्या? अब सुनो, अगर मुझे यहाँ पे 100 V है सुचिए, यहाँ 20 V है और मुझे चाहिए 200 V तो आप बताओ, कितने डाएट लगाने पड़ेंगे मुझे? अगर मैं नीचे वाले को यूज़ कर रहा हूं तो अगर मैं नीचे वाले कापैस्टरस को यूज़ कर रहा हूं तो कितने डाएट लगाने पड़ेंगे? कितने चाहिए यह? 20 को 40, 40, 40, 40 और एक और 40, 5 चाहिए तो यहाँ तक बोलो, कितने है? यहाँ तक 2 आचुके हैं 2, यहाँ तक कितने? 4, कितने वोल्ट हो चुके हैं यहाँ तक? 40 प्लस 40 करो ना? 40 नहीं? 40, 40 प्लस 40, 80 80 तक कितने हो चुके हैं? 4 अब बताओ, अब यहाँ तक 120, कितने हो चुके हैं? 6 160 8 10 10 डाए डाए यहाँ तो चीदा डिवाइट कर दो, यहाँ ठीके? 10 डाए डाए यहाँ होंगे और आप देखते हैं, तो वोल्ट है रही है, आप 200 ले सकते हो, आप 2000 वोल्ट भी ले सकते हो, ठीक है? आइडिली देखा जाए तो, आप नीचे वाले, अगर इवन लेने तो नीचे वाले, और लेने तो क्या लगो? जैसे माल लेजे, 300 वोल्ट चाहिए आपको, तो विर ऊपर वाले से लेना पड़ेगा आपको, क्योंकि एक VM है यहाँ ठीक है? जैसे माल लेजे, 100 वोल्ट के लोगे बताओ जिराब, 20-20 के तो कितने होंगे? 4, यह 40-40 के 2, और 20 का 1, तो यह तो 20 पे है, और यह 40-40, तो इसका दागर इसका ओड मुल्ट चाहिए तो ऊपर वाले से लोग, ठीक है? इन दोनों point के बीच की voltage निकालो, output देख लो ना कितनी है, यह point और यह point के बीच में, 100 आजाएगी, क्या कहते हो? और अगर even multiple of VM चाहिए, तो वह नीचे से ले लो, जीतना भी चाहिए आपको, वह point निकालो, एक यहाँ से ले लो, और एक कोई भी point ले लो, ठीक है? ठीक है तो देखो, circuit यही है, अगर अभी जो मैने study किया, वो इसको भूल जाओ ना, देखो, यह circuit study किया भी मैने, क्यावल इतना circuit, यही तो बनाए मैने यहापे, ठीक है, यही तो बनाए मैने, अब अगर इसी में, देखो, अब आपको confuse कैसे किया जाता है, confuse आपको diagram से भी किया ज अब यहाँ से क्या लगाएंगे मताओ, यहाँ से अब हम, डाइओ लगाएंगे, यह डाइड, इसी की continuity में लगा दिया, ठीक है, समझाया, और जो यह point था, जहाँ पर यह डाइड खतम हुआ था, यह जी, वहाँ से यह डाइड आगे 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 ना, देखो, D1 यह था, D D3 मैंने यहाँ पर लगा दिया, इसके back to back लगा दिया अब बोलो, D1 के बाद जो point आया था, D1 यह था, D1 के बाद जो point आया था, और D3 का जो end point है, उसके बीच में क्या ना जी है, बताओ, कपैस्टर, अब यहाँ पर कपैस्टर आ गया, और बताओ, और एक कपैस्टर कहा पर आएगा, एक डाइड ओर लगा दो, इससे आगे, यह लो जी, वो डाइड इस तरह का आएगा, back to back है ना, और यह कहां पर अपनेगा, D2 और D4, D2 कहां पर है, D2 यह था, D2 का end और D4 का end, इनके बीच में क्या है, मतब बदन सकता है, आप समद्धियों ना मेरा point, कैसे इस भी डाइगरम बना देगा आपको, ठीक है, बट जनली, maximum time आपको doubler तक ही रखा जाता है, बस, ज्यादा नहीं पूछे जाता, आपको doubler तक ही रखेंगे, बट मैं multiplier भी पूछ सकता हूँ आप से, कि कितने डाइड यूज होंगे, मैं नीचे वाला, यह डाइगरम दे ठीक है, इस तरह कोशन पूछ सकता हूँ, दूसरा, मैं इसमें पूछ सकता हूँ, voltage की capacity अलग अलग वैले लेली doubler में, ठीक है, और मैं आपको बोल सकता हूँ, पूछ सकता हूँ, कि अगले 2 cycle के बाद, voltage कितनी आएगी इसके उपर, तो उस case में आपकी understanding अच्छी होनी ची ठीक है, तो next time जब मुलाकात होगी, तब इसके आगी के जो concepts है, उनको हम लोग देखेंगे, आज के लिए इतना हैं दोस्तों, next time फिर से मिलते हैं, thank you